जनम ताँ दुख दे विची है और मर्ण भी दुख देच हो गया तो जगत ते आया निस्वल चला गया जनम ते संसार देच है अगर मर्ण भी संसार देच आवाया मर्या भी संसार देच है तो जीमना व्यर्थ चला गया जनम ते सारेयां दे करीबन करीबन जहर दे चाए पर कदी कदाई कोई इस धांग नाल मरदा है के उस दा मरना अमरत हो जाना है जनम ते सारेयां दा संसार दे चाए पर कदी कोई मरदा है ते मरन तो पहले इंज परतीत हों दे जैसे के निरंकार दे चाए जनम ते हरेक दinflबी दुख दे चाया ऐसा कोई नहीं कि जनम सुख हो गया जनम ते सारेां द Sanders दुख दे चाया अगर जीवन भी दुख दे चाया ते मरन भी दुख दे चाया तो जीवन दा लाहाग इस मनुखने ने लेया साहिब गुरूनानिक देव जी महराज ने, गुरूविन सिंग जी महराज ने कोशिश कीते जहर देच खडे हो इस मनुखनों अम्रत तक पुचाईगे संसार देच इस जनम मनुकनों निरंगार तक पुचाईगे पदारत देच ए जमयां ते पलेया मनुक परमात्मा तक पहुँचे दुख देच जिस्दा जनम है इनु सुख दे सागर तक पुचाईगे के में पुचाईगे गुरुनानिक गुरुगोबिन सिंग जी महराज़ दी सोचने अजीम सोचने मनुक नु राजी करना भी बहुत वड़ा कम है क्यों? कि कहिया नु ऐसा भी होंदा है अमरत कौडा बिखेया मीठी अगर जहर मिठी लगन लग पई है जहर ही स्वाद लगन लग पई है तो उस मनुक नु अमरत तक पुचाणा ते अमरत लई राजी करना ते जहर दा बोद करना बड़ा लंबा समा चाही दै ताइसो साल लगे मनुक नु अमरत तक पुचाणा देच पहले तो उसनु समझाया गया तो जहर देच जाए और मैं अर्ज करां जहर मनुक बड़ी खुशी नल कबूल कर दै शराब जहर है पर मनुक खुशी नल पींदा है जबरदस्ती थे नहीं वैर विरोद जहर है पर मनुक खुशी नल अपने हिरदेश सहेड़ थे जबरन थे नहीं वितक्रिया ते भेद भाव एक जहर है भै एक जहर है लेकन मनुक खुशी नल चुणदा है जिसने खुशी नाल वेर विरोध नू चुन ले भेद भाव नू चुन ले बिख नू चुन ले जहर नू चुन ले पहले तुसनों बोध करना पहेगा तु गल्द चुनाओ कर ले तु चौन गल्द कीती है एक दफा मनुख जी किदरे अपने प्रती गल्द चौन कर लवे तो ओ फिर समाज कितलते भी गल्द चौन करेगा विवहार देच भी गल्द चौन करेगा राजनीती देच भी गल्द चौन करेगा जो अपने प्रती गल्द है वो समाज प्रती गल्द है जो अपने प्रती गल्द है वो राजनिती प्रती गल्द है जो अपने प्रती सही नहीं वो समाज प्रती सही नहीं हो सकता जो अपने प्रती सही है वो राजनिती वास्ति भी सही है जिसने अपने नाल इनसाफ कीता है वो संसार नाल भी इनसाफ करेगा जिसने अपने नाल इनसाफ कीता है वो समाज नाल भी इनसाफ करेगा ति जिसने जहर नों ही चुन ले आपने जिन्दगी लई उसने ते अपने लई भी इनसाफ नहीं कीता किसे तरस नहीं खा था कि जिस मनुख ने अपने तरस नहीं की था किस तरह उमीद करोगे किसे हो रहां करे कि मैं उमीद की ती जा सकती है तो पृथम मनुखता नों ये बो़ध करना था तो जिस गलत चुनाओ कीता है और फिर उसनों सही चोन प्रती राजी करना से अर्षा धाई सो साल लगे है एपी रड़ गुरुनानिक देव जी महराई तो गुरुगोविन सिंग जी तक अंदाजन धाई सो साल इतना अर्षा लगे है इस जहर दे दल्लद इच खड़े मनुखनों अम्रद दे कुंड तक पचान देच इस जहरेली जिन्दगी तो गड़ के अम्रद दे सोमें तक पचान लई कितना समा लगे है एक पत्थर दी मूरती नों घड़ना है सोनी शकल देनी है तो पत्थर इनकारी नहीं उकेंदा ठीक है घड़ राजी हो जान दे संग तराश उसनों अपने पैरां दे फले देन दे उस दे छेणा हथोड़ा चलान दे बहुशी पत्थर कबूल कर लेन दे ठीक है तूं छेणा मार रहे हैं तूं हथोड़ा मार रहे हैं तू मेंनू पैराँ थले लिताड रहे हैं ये मेंनू कबूल है कूंके तू मेंनू ऐसी शकल देवेंगा के देवते भी मेरी पैराँ ते पैनगे मेनू सजदे होनगे, मेरी पूजा होवेगे पत्थर इनकारी नहीं है लेकिन मनुखनों घड़या जाए मनुख इनकारी हो सकता है नहीं बाबा मैंने घड़ना अपड़ने आप तो कहने अमरत विले उठ मैंने उठदा तो कहने अमरत छक मैंने छगदा तो कहने संगदिच आव मैंने आवना तो कहिना है कि इरतन्नाल जोड में नहीं जोड़ना तो पहले ति इस हठीले मनुख नू राजी करना होगा पत्थर नू राजी नहीं करना यकीन जानों गुरु भी संग तराश है एक संग तराश भी संग तराश है फरक सर्फ इतना है कि एक मुर्दा पत्थर नो घड़दा है एक जीमदे जागदे पत्थर नो घड़दा है और ओ जो मुर्दा पत्थर है ओ इनकार नहीं करदा है एक जीमदा जागदा पत्थर इनकार करदा है सद्गुर्ण पेले इसनों राजी कर देन, तू राजी हो, तैनों मैं तराशां, तैनों मैं घड़ां, सजदा तैनों फिर प्रमातमा भी करेगा संग तराश ने मत्था नहीं टेकिया ऐसीक में तेनु इस धांगलाल घणाँगा कि मैंनो भी मत्था टेकना पे देयाँगा लेकन मनुखनू राजी करना सी बड़ी मुश्किल देनाल मैं समझदां चंद बंदे राजी होए और गुरू अजेवी राजी कर रहे हैं अपने शबद दे रही मुक्तसर मैर्श करां घडंदा ढंग तौर तरीका संग तराश जो कला कार है उस दे को लपना है गुरू को लपना है गुरू ने संसार ते द्रिष्ट मारी की देखेया कि सारा संसार पंज तत्तां दी बंतर है पादशा दी बाणे पंज तत्त कर तुद सब स्रिष्ट साजी कोई छेवा करे हो जे किछ कीता होए सारा संसार पंज तत्त देचे ए देही पंज भूतक शरीर है पंज तत्तां दा पुतल है गृुनान ने गृुरु गोविन सिंक जी नू दिखाई देता कि कायनात देच पंजा दी गिनती परधान है सिर्मा हो रहा है जीवन दे हर पक देच एप पंज परधान दिखाई देते शरीर पंज ततदा पुतला फिर श्रीर नो बक्षिश की ते प्रमात्मा ने पंज ग्यान इंद्रे और घजब दी गल रस भी पंज ने है छेमा कोई रस नहीं है कुछ वेख के रस लेना है, कुछ सुन के रस लेना है, कुछ सुन के रस लेना है कोई चक के रस लेना है, कोई सपर्ष करके रस लेना है, शबद, सपर्ष, रूप, रस, गंद, कोई छेमा रस लेना है, अगर कोई रस मान रहे है, तो वेख के मान रहे होगेगा, कोई रस मान रहे है, तो सुन के रस मान रहे होगेगा, कोई रस मान रहे है, तो चक के रस मान सबर्श करके रश मांड़े रहेगा सुझ के रश मांड़े रहेगा और थे कुई ग्ठी निने吗 कि कोई रस भी नहीं मुलक मजोरिये मुलक है यह नहीं काम, क्रोध, लोब, मो, अंकार एक मजोरियां भी इस दियां पंज ने ए दिरिश्ट मारी गुरुगोविन सिंग जी महराज ने देखिया मनुखी मुझसमे नो एदिश्टे पंज परदान ने पंज करम इंदरे, पंज ग्यान इंदरे, पंज ततदी एकाया और फिर पंज मूल विकार, सड़े देश्टे प्राचिन रिशी मुनी ते शरीर भी पंज मन दे रहने इक नहीं, ते जो शरीर है सड़ा इक निन पंज शरीरां दा जोड़े, पंज तत्तां दा ते जोड़ है पर एक पंज श्रीरां दा भी जोड है ते पंज श्रीरां दे उन्हाने ना रखे ने अनमाई कोश, प्राण माई कोश, मन माई कोश, विज्ञान माई कोश, अनंद माई कोश एक पंज कोश ने एक पंज श्रीर इस तरह ने एक श्रीर दोते दूजे दी परत है जिमें प्यास दे छिलकें दे छिलकें हों देने स्रीर दी पर्त दे पर्त उपर उपर जिड़ा है यह है अनमई कोश साधे त्रेमन देहुरी चले पाणी अन इकागरता ब्रदा जो है प्रदान करने कीरतन देच सुर्त जुड़ जाए कीरतन बंदगी कथा देच सुर्त जुड़ जाए कथा इबादत चै करन वाले दा मन जुड़े चै सुनन वाले दा कोई गावे कोश सुने हर नामाचित लाए कहो कभीर संसा नहीं अन्त परम गत पाए पादशा तड़ी सुर्त नु जोड़े यह जो अनमई कोश है यह चल दा है अन्त पाणी दे आसरे थे उन्त काश बंदा एक सरीर होंदा कि अन्त पाणी नाल मसला हलो जाना से गल खत्मो जानी से नहीं मनुख निरा अनमई कोश नहीं कुछ और भी है ते अनमई कोश दे तलते वी जिड़ा बंदा सजग नहीं है कुछ दे गल्ट घिजा दे रहे है गल्ट भोजन दे रहे है गल्ट अहार दे रहे है तो गल्ट अहार अनमई कोश दे तलते रोग पैदा करेगा नालियां दा गंदा पाणी पशू पी लें देने जोणा दा गंदा पाणी जानवर पी लें देने लेकिन मनुख भी पीवे हैं तो फिर पशू समान गंदा ते पुरूथा बदबूदार चूठा भोजन भी पशू खा लें देने पंची खा लें देने अगर मनुख भी ऐसा खावे या खान ते मजबूर होए तो अनमई कोश देच रोग लाजमी पैदाउने इन्हों के इन्हों अहारक रोग प्राण मई कोश दूजा श्रीर है इन्हों ताजी स्वस्त खुली हवा वी चाहिए दिया अगर ना मिली अठे पैरिस उन्हों बंद हवा देच रेना पे आप पुरूथी हवा देच रेना पे आ तो इत्थों एक रोग पैदा उणगे प्राण मई कोश दे तलते प्राणे वैद केंदे रहे कि लाजमी नहीं रोग अनमई कोश दे तलते होगे वेकना चाहिदा उदी जड कितनी गहरी है जिडा भेंकर रोग शरीर दे तलते जितने भेंकर डंगनाल प्रगट होए है उदीं जडा उतनी अंतर गहरी होणगियां जिड़ा द्रख्त जितना उपर उठदा है उन्नु जणा अपनिया उतनिया नीमे ले जानी है पैनिया वरना टिक नहीं सकड़ा वरना उजदी होंद काइम नहीं हो सकती तीसरा श्रीर है मनमई कोश इस समय इस सदीरिच भावे अनमई कोश दी घिजा ठीक ही हो गई होगे और बोठेरा सुधार कर ले अगया है प्राणमई कोश नो भी बंदा सही आहार दे देंदा होगे चलो किसे वगद कुली हवाज टैलना है को मिना लेकिन मनमई कोश नो सारा संसार गंदी घिजा खिला रहे है तुसी आखोगे मन दी घिजा की है मन दी घिजा है विचार कोई नावल पढ़ रहे है कोई फिल्मी मेगजिन पढ़ रहे है कोई जासूसी ते जिन सियातनल भरिया कहाणियां पढ़ रहे है ये सब अंदर जाएगे ते मन मैं कोश्दी घजा है ते मन दा खाना है इदिन अलब पेट नहीं भरदा है ये अनमाई कोश्दी घजा नहीं है ये प्राण मैं कोश्दी घजा नहीं है पर इजड़ा कीरतन है मैं अर्श कराएं ए दिन अलवी पेट नहीं परेगा एवी अनमाई कोश्दी घजा नहीं है एवी मनमाई कोश्दी घजा है यह जो तुसी कथा सुन रहे हो एवी अनमाई कोश्दी ते प्राणमाई कोश्दा भोजन नहीं है यह मनमाई कोश्दा भोजन है आहार जिम इस श्रीर नो गंदा पाणी दे के भी पिला के भी प्यास बुझाई जा सकती है गंदे विचारां तो भी अनंद ले आ जा सकता है मैं ऐसे मनुक देखे न अठट घंटे नावल पड़ रहे हैं रोटी खाना तक बोल जान देना है रास ले रहे हैं बड़ा रास आ रहे है बड़ा स्वाद आ रहे है गंदा पाणी पी रहे है पशू सुनू बड़ा स्वाद आ रहे है गंदा पुरूथा भोजन खा रहे है पशू नू बड़ा स्वाद आ रहे है इस सदी देच जितना गंदा फैश लिटरेचर चपके आलमे वजूद देच आया है और पढ़ पढ़ के जितना मनुखदा मन रोगी होया है पिछली है सदीयां देच मनुखदा मन इतना रोगी नहीं सी हाँ तन ज्यादा रोगी सी कारण तननो स्वास्त भोजन उपलबद नहीं सी जोड़ा दा गंदा पाणी सी जिस तो नासूर हो जानदा सी यह नेका तरा न दे जो है नारू बेश्तर रोग पैदा हों दे सल जोड़ा दा तलाबा दा गंदा पाणी पीना बावलियां दा पाणी पीना कोई स्वच ताजा सुत्रा पाणी नहीं सी भोजन प्रती भी कोई बहुत उन्नती नहीं हो इसी श्रीर बड़े रोगी सन थोड़ी जियां सदियां पिछे चले जाईए अजे श्रीर नू स्वस्त रखन दे साधन बहुत जुटा लए गया लेकन भेंकर रूप देच मनुख ने अपना मन रोगी कर ले है है रानगी हो जान दी है सिखा दे घार देच देखके फिल्मी मैगजिन पहने गंदे नावल पहने दावर ओ किते चला गया जब लोगी पढ़दे सन शौकनल बाबादीब सिंगनो पाई मनी सिंगनो भाई दे अले नो पाई मती दासनो बवंजा कवियानो नंदलाल नो आज ते इना दा बोद नहीं रहे गया इरान दे सूफी फकीर जनाव शेक साथी साब देख बड़ा कीमती कौल है तो कहें देनें ताजा खवाही दासतां गरदाव हाए सीना रा गाहे गाहे बाजे खवां इंवाकाए पारीना रा जितुं सीनें दिच किसे दी याद नो तरो ताजा रखना चाना है जना सफया नो पढ़के तुं पाड़ चुके है इना नो फिर जोड़ते फिर पड़ ताकि किसे दी याद तेरे अंदर फिर उम्ड़े फिर पैदा होए यकीन जानो असी भाई बननो नो पढ़के पाड़ चुके है भाई मज नो पढ़के पाड़ चुके है साइमिया मेर नो पढ़के पाड़ चुके या पीर बुद्दु शाह नो पढ़के पाड़ चुके या आज इना ने समन देच कौन पढ़ देच किस दे घर देच किताबां पर इया कौन शोक रख देच ताजा खवाही दासतांगर दागहाए सीनारा गाहे गाहे बाजे खवाई वाकाए पारीन आरा पाड़े होई सफिया नो फिर जोड़ते फिर पढ़ जे तु सीने देच किसी याद नो फिर उजागर करना चाना है जे फिर तु दीपने सिंग नाल जोड़ना चाना है जे तु फिर नलवे नल जुड़ना चाहना है जे फिर तु अपने अंदर कोई अकाली फूला संग पैदा करना चाहना है जे फिर तु अपने अंदर किसे मती रास्ते दिया लेनो जनम देना है ता इना पाड़े होई सक्यानो फिर पड़ कड़ दे फूक दे इना फिल्मी मेवजी नानू ते गंदे नावलानू कड़ दे जाड़ू पो आरी दे के बार कड़ दे जिमें कुड़ा किरकट बार कड़ी दे निते कुड़ा किरकटी ने कुछ मैल ऐसी है जो मूँ दे राही अंदर जान दी है कुछ मैल ऐसी है जो खादे राही अंदर जान दी है कुछ मैल ऐसी है जो कन्ना दे राही अंदर जान दी है और कुछ ऐसा है जो पढ़ी है सोची है कि अंदर गलाज़त भर दी है इतना गंदा फैश लिटरेचर किस तरह मन स्वास्त रहेगा कि में मन तंद्रोस्त रहेगा और घर घर देच है जिननों बड़ा गुर्मख कई दे अमरत वेले आन वाला कई दे उन्हों दा शौक भी ऐई देखी दे तो मन में कोश ए तीसरा स्रीर है इदी अहार है चंगी विचार चंगी स्रोत चंगा पढ़ना और नहीं तो फिर मन दे तलते बंदा रोगी होवेगा विज्यान में इकोश इदी साधना इदा अहार है खोश सजगता सुचेत पणा बोल देयां उठ देयां खान देयां पें देयां ए मनुक हर पखदेच तू सावधानी वर्त हर पखदेच ति जिद तू वर्तेंगा ति तेरा जड़ा विज्यान में कोश है जीवन दी सारी हकीकत तेरे सामने रखदेगा ति जिड़ा इस धंग दी सजगता जीवन दे हर पखदेच वर्तर है कैने ऐसा मनुक जीम दे अनन्द मैं कोश दे तल दे पजमा कोश है अनन्द अनन्द मैं कोश मनुक दे प्राणा दिच प्यास है अनन्द दी मनुक दी मूल मंग है अनन्द मैं अर्श करां सुख नहीं सुख दे मकाबले ते दुख है सुख पदारत तो भी मिल सकदा है जिनों सहूलतां सी कहें देया अनंद पदारत तो नहीं मिलेगा अनंद ते प्रमात्मा तो मिलेगा अनंद ते गुरु तो मिलेगा अनंद अनंद सब को कहे अनंद गुरु ते जाने है अनंद दी प्राप्ती गुरु तो होवेगी सहूलतां ते पदारत तो भी मिल सकदेने वक्ती ताउर दे जड़े सुख ने ते पदारतां तो भी मिल सकदेने पर अनंद प्रमात्मा तो आउंदा है प्रमात्मा एक है अनंद भी एक है अनंद दे विप्रीत होड कोई दूजी दशा नहीं है कोई दूजी आवस्ता नहीं है सुख दे मकाबलेते है दुख अनंद दे मकाबलेते نہیں अनंद सिद्ध्ध पर मात्मा तो मिलगए इस वासते सहबाधी बाणि कें दिये अनंद अनंद सब को कहे अनंद गुरूते जाने अनंद दा बोध पे गुरूत होया अनन्द दी प्राप्ती ते गुरू तो ही मैं फिर अर्श करा सहूलतां पदारत तो मिलनगिया अनन्द गुरू तो मिलेगा सुख धन तो भी मिल सकदा है अनन्द ते गुरू तो ही मिलेगा सुख ते प्रवार तो भी मिल सकदा है अनन्द तेने रंकार तो ही मिलेगा अकाल पुरुक तो मिलेगा परीपूरण प्रमात्मा तो मिलेगा तो मनुखदी मूल मन्जिल अनन्द है प्राणा देच चाहत अनन्द है गहरी प्यास अनन्द दिये शैद इसे वास्ते गुरु घर देच हर दिवान दी समापती थे चाहे हो दिवान कैसा ही है अनंद पढ़ना बड़ा लाजम है और मैं अर्ज करां अनंद उदो मिल दे है जद गुरू मिल दे है अनंद भया मेरी माँ है सत गुरू मैं पाया पिते सत गुरू पीश्वर वाची शबद है परमातमा मिले है अनंद मिल गई परमातमा मिले है परमानंद दी खान मिल गई है पर एक के में मिले है धन के में मिले है इदे वक वक ताउर तरीके मनों का अपनांदा है कोई कुछ दंदा करदा है कोई कुछ दंदा करदा है ए अनंद के में मिले है ए प्रमात्मा के में मिले है तो हुन मैं इसकर आँ बड़ी गैराई नल गुरु गौबिन सिंग जी महराजी ने देखे है एपज तत दा पुतला एपज शरीरां दा मुझस्मा एपज ग्यान इंद्रियां दा जोड एपज करम इंद्रियां दा इकट और एपज विकारां दा पुतला काम, क्रोध, लोग, मो, अंकार एदी जोली देचे गुरु गोबिन सिंग जी महराज ने पाईयां पज बाणियां ते पज रहता छे बाणियां भी दे सकते सन ते चार भी दे सकते सन पज दरसल काईनात देच जिडीक मर्यादा कम पई कर दी है उसनो बोध देच रखके मेरे पाथशा ने जोली देच पज रहतां पाईयां पज बाणियां पाईयां ए मूल साहिव गुरु गोबिन सिंग जी महराज दी सोच ने कदी कदी मैं अपने ढंगनल जहात मारदा कि इसलाम देवानी मुहम्मद साहब ने मुसल्मान दी जोली ज पज ने माजां पाईयां चार ने माजां वास्ते भी कह सक देशान छे वास्ते भी कह सक देशान पज लगदाय परकिर्टी दे नियम दा उनानू भी बहुत से इश्वर दी मर्यादा दा उनानू भी ग्यान से पज नमाजां वक वक समे दिया मुसलमान दी छोलीज बाद दिया और इंज दस दिता काईनात दे जड़ी परधानता है वो है ते पज़ा दिया मुगल पज़ा दी गल और हैरान की दी गल गुरु गोविन सिंग जी माराज ने पज बाणिया और पज रहता एमेनी चोलीज पाईया पहले पज सिर मंगे चार सिर मंग सकदेशन एक मंग सकदेशन आठ मंग सकदेशन पज ये मंगे आपने इत्थे भी गिनती पज़ा दी रखी देन लगेया भी गिनती पज़ा दी रखी लेंड रखे भी गिनती पज्या दी रखे और ये उसनों ही मिलियां सववातां ओधी जोलीच पैगे गईयां और वाकई उसनी जोलीच पैशक दियाने जो सिर देन ले राजी होगे जो सिर भेट करन ले राजी होगे जो अपनी सोचनी नहीं भेट कर सकदा जो अपना दिमाग नहीं बेट कर सकदा जो अपना सिर नहीं बेट कर सकदा मुश्किल है ओ गुरू दे मत ते गुरू दा दिमाग ते गुरू दी सोचनी ले जाए अक्सर मैं अर्श करदा हूना मत्ठ़ टेकन दा इतनी मतलब है ऐ गरू जो ऑगे सिर तेरा ले जा, तो मेरी सोचनी ले जा, मत्था टेकना उस दाई सफल है, जो अपनी मत रखे ते गुरू दी मत लवे, जो अपनी मत भेट करे, गुरू दी मत ले जाए, अपनी सोचनी इथे रख दे वे, गुरू दी सोचनी ले जाए, अपने विचार इथे रख दे वे, ते मेंसा दर्स मिल जानाता है, मजल ते है अनंद, पहुंचना ते है अनंद तक।